हेलो एस्पिरेंट, देखिए सहायक अभियोजन अधिकारी भर्ती परीक्षा 2022, ठीक है, कि मुख्य परीक्षा का जो है तिथि घोषित कर दी गई है आयोग की तरफ से। तो आइए जानते हैं उसी को। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सहायक अभियोजन अधिकारी यानी कि APO भर्ती 2022 की मुख्य परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। परीक्षा प्रयागराज व लखनऊ में 4 एवं 5 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। इसमें जो है कि लगभग एक हज़ार लगभग एक हज़ार उन्यासी अभ्यर्थी शामिल होंगे और मुख्य परीक्षा दो पालियों में सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे और अपराह्न दो से पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। आयोग के सचिव आलोक कुमार के अनुसार 4 दिसंबर को पहली पाली में सामान्य ज्ञान एवं दूसरी पाली में सामान्य हिंदी एवं 5 दिसंबर को पहली पाली में क्रिमिनल लॉ एंड प्रोसीजर एवं दूसरी पाली में लॉ ऑफ एविडेंस की परीक्षा होगी। APO के 69 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 21 अगस्त 2022 को आयोजित की गई थी। परीक्षा के लिए कुल लगभग चौंसठ हज़ार एक सौ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे, जिसमें कि तैंतीस हज़ार तीन सौ पंद्रह अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा में सम्मिलित हुए। आयोग की ओर से 23 सितंबर को जारी परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में एक हज़ार उन्यासी अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए सफल घोषित किए गए। ठीक है, तो 69 पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा में शामिल होंगे एक हज़ार उन्यासी अभ्यर्थी। तो इसको जो है कि देख लीजिएगा, APO का मेंस का जो है कि आपका डेट आ गया है। ठीक है, और ro aro के संबंध में भी जो है कि डेट आ चुकी है कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी में जिसमें कि जिसका जिसका टाइपिंग होगा वो टाइपिंग का जो है कि एडमिट कार्ड और डेट का विस्तृत कार्यक्रम जो है कि आयोग ने अपने वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। परीक्षा जो है कि A R O A R O की टाइपिंग टेस्ट ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह जो है कि अक्टूबर को आयोजित की जाएगी। ठीक है, और ग्यारह तीन पालियों में सुबह नौ बजे से साढ़े दस बजे तक, ठीक है, टाइमिंग भी दे रखा है आयोग ने, और इनके प्रवेश पत्र तथा अनुदेशक आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। ठीक है, प्रवक्ता के चयनितों का अभिलेख सत्यापन सात को, यानी कि राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेज परीक्षा 2021 में प्रवक्ता जीव विज्ञान एवं जीव विज्ञान के 33 पदों पर चयनित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 7 अक्टूबर को सुबह 10 बजे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग परिसर में होगा। आयोग के सचिव आलोक कुमार के अनुसार चयनित अभ्यर्थियों को आवश्यक अभिलेख के साथ निर्धारित समय पर आयोग परिसर स्थित यमुना भवन में पहुंचना है। ठीक है, तो इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। Thank you.